नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट मैं हूँ अभिसेख मिस्रा इस वक्त क्रोना को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है और खबर यह है कि मुख मंत्री नितीश कुमार की बती जी की क्रोना रिपोर्ट निगेटिव आई थी कि मुख मंत्री आवास में क्रोना की एंट्री की खबर आते ही हरकम मच गया था और दूसरी खबर यह आई कि मुख मंत्री आवास से जुड़े कई लोग क्रोना पोजिटिव पाए गये हैं और तकरिबन यह संख्या साथ है तो इस वक्त एक बड़ी खबर है कि एसिम्टोमेटिक थी मुख मंत्री की भतीजी यानी की लक्षन दिखाई दे रहे थे लेकिन क्रोना का संक्रमन नहीं पाया गया है इसलिए उनकी रिपोर्ट निगेटिव आई है और चिकित्सकिये परामर्स के अनुसार वे अब होम कुरेंटाइम में रहेगी तो बड़ी खबर है और आप जानते हैं बिहार में क्रोना का अब बिस्फोर्ट सामने आ रहा है आज ही क्रोना के 17749 नए मरीज सामने आये हैं जिसके बाद बिहार में क्रोना संक्रमितों की संख्या 13,000 के पार चली गई है 13,274 हो गई है बिहार में क्रोना मरीजों की संख्या और 9,338 38 लोग करोना से ठीक हुए हैं तो ये बड़ी जान करें करोना को लेकर तो बड़ी ख़बर मुख मंत्री की बती जी की करोना रिपोर्ट निगेटिव आई है वो एस सिंटोमेटिक थी चिकत्सिकिये परामर्स के बाद उन्हें होम कुरिंटाइन में रहना होगा इस ख़बर म इतना ही अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ सेर करें हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुँचे प्यार समर्थन और सहयों के लिए बहुत बहुत एक जिन्दगी बिचाने वाले को हीरो कहते हैं और हजार जिन्दगी बिचाने वाले को हैंपके आपके साथ झाल झाल